कोरियोग्राफर और खत्रों की खिलाडी नौ के विजेतर है पुनीत पाटक की जब सगाई सेरमेनी की फूटो सामने आई तो लोग हैरान रहे गए कुछ लोगों को अनहोनी का डर भी सताने लगा क्योंकि पुनीत किसी भी एक्टरस को नौ महिने से ज़्यादा डेट ही नहीं कर पाए तो शादी करने के बाद क्या होगा जिहां पुनीत पाटक ने लॉंग टाइम गल्फरेंड निदी मुनी से सगाई कर ली है पुनीत और निदी शादी करने वाले हैं लेकिन इस बीच पुनीत के अफ्यर की जोरो शोरो से चर्चा होने लगी है लोग उनका मजाग बना रहे हैं क्योंकि पुनीत ने जिन भी एक्टरस को डेट किया उनके साथ वो बहुत जादा एक साल तक ही रिलेशनशिप में रहे उसके बाद उनका ब्रेक अप हो जाता था पुनीत की पहली गल्फ्रेंड शक्ती मोहन थी जिन्नोंने पुनीत के साथ डांस इंडिया डांस टू में काम किया था और वो शो की विनर भी वनी थी इस शो से पुनीत और शक्ती एक दूसरे को डेट करने लगे थे लेकिन कुछ ही महीनों में इनका ब्रेक अप हो गया शक्ती मोहन के बाद रियालिटी शो जलक दिकला जा सीजन फोर से पुनीत की नजदी किया अंकिता लोखंडे से बढ़ी नी बताया चाता है कि कुछ टाइम तक इन्होंने भी एक दूसरे को डेट किया लिए फिर ये जोड़ी भी अलग हो गई एक डांस रियालिटी शो में पुनीत ने मोनी रॉय के साथ डांस किया महां से इनकी नजदी क्या बढ़ने लगी मोनी इंडस्ट्री में तब नई थी पुनीत ने मोनी को करीब देर साल तक देच किया और मोनी फिल्मों में विजी हो गई इसके बाद इनके बीस्ट भी दूरियां आ गई इनके लावा पुनीत ने लॉरन गॉटलिव को भी डेट किया जो ABCD जैसी कई फिल्मों में नजर आ चुकी है और फिर पुनीत का नाम TV एक्डर्स रिद्दिमा पंडिस से भी चुड़ा रिद्दिमा ने भी पुनीत के साथ कई रियालिटी शोज में काम किया दोनों कई बार एक साथ देखे जा चुके हैं लेकिन दोनों ने कभी अपने रिष्टे का खुलासा नहीं किया तो आपको पुनीत के साथ कौन सी एक्डर्स सबसे जादा पसंद आई कॉमेंट करके ज़रूर बताएं मिलम न्यूज रिपोर्ट